Hi friends, this is Palak Malviya, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? गाइज आज मैं इस वीडियो में आपको ऐसा face pack बताने वाली हूँ जिससे कि आप अपने चेहरे को बेदाग बना सकते हैं। अगर आपके चेहरे पे कोई भी दाग धब्बे या फिर पिगमेंटेशन है या फिर आपका स्किन टोन अनइवन है तो ये face pack आपके स्किन टोन को इवन करेगा, आपके फेस से जितने भी दाग धब्बे हैं उसे दूर करेगा, आपके चेहरे से फाइन लाइंस को दूर करेगा, आपको एक फेस पे अच्छा सा ग्लो देगा, नेचुरल सी शाइन देगा, आपके फेस को हाइड्रेट बनाएगा और आपकी skin को बहुत ही सॉफ्ट बनाएगा। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगी कि अगर आपने मेरे चैनल को लाइक नहीं किया है तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करने के बाद आपको बेल आइकन दिखेगा, उसे आप क्लिक करिएगा, तभी आपको मैं नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं, let's start it.
So guys start करते हैं हमारा face pack बनाना। इसके लिए जो सबसे पहला इंग्रेडिएंट मैंने लिया है वो लिया है राइस फ्लावर। यहाँ मैंने वन फोर्थ स्पून चावल का आटा लिया है। आप होममेड चावल का आटा भी ले सकते हैं या फिर आप रेडीमेड चावल का आटा भी ले सकते हैं, जो आपके पास अवेलेबल हो। Then जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट मेरा है यहाँ पर वो लिया है मैंने हल्दी। यहाँ मैंने अल्प्स गुडनेस की अम्बा हल्दी ली है, जिसको कस्तूरी हल्दी भी बोलते हैं। अगर आपके पास कस्तूरी हल्दी या फिर अम्बा हल्दी नहीं है तो आप इसकी जगह आपकी जो नॉर्मल किचन की हल्दी होती है वो भी यूज़ कर सकते हैं। आपको सिर्फ हल्दी एक पिंच लेनी है, इससे ज़्यादा आपको हल्दी का यूज़ इसमें नहीं करना है। मेक श्योर जो आप किचन की हल्दी लें वो ऑर्गेनिक हो, अच्छी क्वालिटी की हो। Then मेरा जो अगला इंग्रेडिएंट यहाँ पर है वो है अल्प्स गुडनेस का ऑरेंज पाउडर। यहाँ मैंने ऑरेंज पील पाउडर लिया है। अगर आपके पास ऑरेंज पील पाउडर अवेलेबल नहीं है तो आप ऑरेंज के छिलके को सुखाकर उसका पाउडर बनाकर उसे भी यहाँ यूज़ कर सकते हैं। यहाँ मैंने one fourth spoon orange peel powder लिया है और इन सबको मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। Then मेरा जो अगला इंग्रेडिएंट है वो है यहाँ पर अल्प्स गुडनेस का लिकरिश पाउडर, जिसे मुलेठी पाउडर भी बोलते हैं। ये आपको इजीली किसी भी केमिस्ट की शॉप पे या फिर पंसारी की दुकान पर अवेलेबल हो जाएगा। सो, यहाँ पर मैंने मुलेठी का पाउडर भी वन फोर्थ स्पून लिया है। इसे भी हम इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से इन सबको मिक्स कर देंगे। Then जो मेरा लास्ट इंग्रेडिएंट इस पैक में है वो है रॉ मिल्क। यहाँ मैंने कच्चा दूध ऐड किया है। यहाँ मैंने दो स्पून मिल्क को ऐड किया है और फिर हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे और एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। गाइस मैंने यहाँ बहुत कम क्वांटिटी में face pack बनाया है। अगर आप चाहें तो इसे ज़्यादा बनाकर भी ड्राई स्टोर करके रख सकते हैं। सो अच्छे से मिक्स कर लिया, देख सकते हैं हमारा face pack बनके रेडी हो गया है। सो गाइस ये face pack बनके रेडी हो गया है। अब मैं इसे अपने फेस पे आपको अप्लाई करके बताती हूँ आपको कैसे अप्लाई करना है। अप्लाई करने से पहले आपको अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लेना है। आपका फेस बिल्कुल क्लीन होना चाहिए, फेस पे कुछ नहीं लगाना चाहिए। सो फिंगर की हेल्प से मैं इसे अच्छे से अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर रही हूँ।
गाइज़ ये face pack आपके फेस से जितने भी आपके दाग धब्बे हैं उसे रिमूव करेगा, आपकी skin को लाइटन और ब्राइटन बनाएगा। जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि हल्दी हमारे फेस के लिए कितनी अच्छी होती है, हमारे पिगमेंटेशन को रिमूव करती है, एक्ने स्कार्स को दूर करती है, हमारे स्किन टोन को इम्प्रूव करती है, हमारे ब्लेमिशेस को दूर करती है, हमारे skin को फेयर बनाती है। ऑरेंज पील पाउडर भी हमारे skin के लिए बहुत अच्छा होता है, इसमें विटामिन सी होता है जो कि हमारे skin को लाइटन करता है। ये एक नेचुरल स्किन टोनर की तरह काम करता है, हमारे फेस पे एक नेचुरल ग्लो देता है। राइस पाउडर भी एक नेचुरल एक्सफोलिएटर की तरह हमारे फेस पे काम करता है, skin को वाइटन बनाता है और फ्लॉलेस बनाता है। मुलेठी पाउडर भी हमारे skin को ब्राइट बनाती है, हमारे डार्क स्पॉट्स को फेड करती है, skin को टाइट करती है। सो गाइस, मैंने पूरे अपने फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लिया है इसे। देन मैं इसे अप्लाई करने के बाद पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही अपने फेस पे इसे छोड़ दूँगी। सो गाइस, पंद्रह मिनट बाद मेरा face pack बिल्कुल ड्राई हो गया है। अब मुझे इसे कैसे रिमूव करना है, आपको डायरेक्ट इसे रिमूव नहीं करना है, आपको हल्का सा अपने फेस को गीला करना होगा। मैं यहाँ स्प्रे बॉटल में से गीला कर रही हूँ, इसमें सिर्फ सिंपल पानी है, आप अपने हाथों से पानी लेके इसे भी गीला कर सकते हैं। और फिर इसे अच्छे से दो से तीन मिनट तक आपको मसाज करनी होगी। बिल्कुल हल्के हाथों से सर्कुलर मोशन में आपको अपने पूरे फेस पे मसाज करनी है। मेक श्योर आप, आप फेस गीला करके ही मसाज करें, ड्राई आपको मसाज नहीं करनी है, अदरवाइज़ आपकी skin खींचने लगेगी। फ्रेंड्स, इस face pack को आप हफ्ते में तीन बार भी यूज़ कर सक, कर सकते हैं और आप एक दिन छोड़कर भी इसे यूज़ कर सकते हैं। रिज़ल्ट आपको इसका बहुत अच्छा मिलेगा। सो गाइस, दो से तीन मिनट मसाज करने के बाद मैंने अपने फेस को नॉर्मल वाटर के साथ वॉश कर लिया है। रिज़ल्ट आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा आया है। सो आई होप ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही है। Thanks for watching.